हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे Alok Industries की। Alok Industries को हम ट्रेंड लाइंस के ऊपर देखेंगे, टेक्निकल्स के ऊपर देखेंगे, किस लेवल के ऊपर लेना चाहिए और क्या टारगेट्स इसके निकल कर आते हैं। फंडामेंटल सबको पता है, रिजल्ट्स जो आएंगे उसके ऊपर भी हम बाद में बात करेंगे जब रिजल्ट्स डिक्लेयर होंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं ट्रेंड लाइन्स के ऊपर। तो ट्रेंड लाइन इस टाइप से आपको दिखाई दे रही है पूरी। और बात करें वीकली चार्ट के ऊपर देख लेते हैं पहले, तो आपको स्टॉक जो है इस टाइप से दिखाई देगा। तो मल्टी बैगर रिटर्न इसने यहाँ बना के दिए थे। 2020 में देखेंगे तीन रुपये अस्सी पैसे के आसपास का स्टॉक था और वो उसने जो टच किया था तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है अठावन रुपये के आसपास का जो लेवल था उसको टच करते हुए नजर आया था। उसके बाद जो नीचे ये आया है तो एक अच्छा जो बेस इसने बनाया यहाँ पर, और नीचे की जो आप देख रहे हैं वीकली चार्ट के ऊपर इस टाइप से ट्रेंड लाइंस पूरी की पूरी आपको दिखाई दे रही है। वीकली चार्ट है और ये ट्रेंड लाइन इसको फॉलो करता हुआ नजर आ रहा है। तो काफ़ी बार इसके ऊपर इसने सपोर्ट लिया है, काफ़ी वीकली कैंडल्स जो है इसके ऊपर ही बनती हुई नजर आई। आप देखेंगे मल्टीपल टाइम्स इसके ऊपर इसने कंसोलिडेट किया, तो अच्छा बेस इस लाइन के ऊपर इसने बनाया है। अगर बात करें जब भी स्टॉक जो है ऊपर जाता है और उसके बाद रिकरेक्ट होता है, देखें यहाँ पर भी ऊपर गया और उसके बाद से इसी जो सपोर्ट लाइन है इसके ऊपर आया, अगेन स्टॉक ऊपर गया और इसी लाइन के ऊपर जो है नीचे आया। फिर इस स्टॉक अभी रिसेंटली ऊपर गया था तीस रुपये से भी ऊपर और उसके बाद अगेन जो है इसी लाइन के ऊपर जो है बेस बनाते हुए सपोर्ट लेते हुए नजर आया। तो ये है पूरी वीकली चार्ट, आप देख सकते हैं एक अच्छा बेस जो है इसने नीचे के लेवल पर बनाया है। अगर आरएसआई की बात करें तो 48.72 की है, बट अगर 60 को क्रॉस करता है ये तो एक अच्छी स्ट्रेंथ इसके चार्ट में आती हुई नजर आ सकती है। बात करते हैं डेली चार्ट के ऊपर कि अब डेली चार्ट के ऊपर ऊपर के लेवल से जो करेक्ट हुआ था उसके बाद ये कैसा दिखाई दे रहा है। तो देखिए यहाँ से स्टॉक ने यहाँ तक पहुँचा था और उसके बाद रिकरेक्ट हुआ, तो आप देखेंगे इसी लाइन के ऊपर इसने बेस बनाया। अब बेस बनाने के बाद जो एक अच्छा सपोर्ट तो हमें पता चल गया है कि नीचे इस लाइन का अच्छा सपोर्ट है, बट अभी जो शेयर काम कर रहा है वो काम कर रहा है इसके ऊपर। थोड़ा सा इसे और वाइडर करें तो अब शेयर ने जो चलना स्टार्ट किया है नीचे से सपोर्ट लेने के बाद इस टाइप से ऊपर चलना स्टार्ट किया है। और आप देखेंगे नीचे एक अच्छा सपोर्ट इस लाइन के ऊपर अब ये लेता हुआ ऊपर चलता हुआ नजर आ रहा है। और ऊपर के जो टारगेट्स इसके निकल के आते हैं वो साढ़े सताईस रुपये के आसपास के अब निकल कर आते हैं। पच्चीस रुपये के आसपास अब ये काम कर रहा है, यानी टेन परसेंट के आसपास के रिटर्न ये इमीडिएट दे सकता है। अगर ये अपना साढ़े सताईस रुपये के लेवल को ब्रेक करता है और ऊपर की तरफ निकलता है तो अगेन जो है थर्टी रुपीज़ के लेवल तक ये पहुंचता हुआ नजर आ सकता है यहाँ पर। और अगर थर्टी रुपीज़ को भी कोई रिजल्ट अच्छे आते हैं या कोई न्यूज़ अच्छी आती है तो साढ़े बत्तीस रुपये के आसपास भी ये पहुँचता हुआ नजर आ सकता है। बट अभी जो इसके अंदर रिस्क है वो काफ़ी कम है। सबसे पहले तो आपको देखना है इस लाइन को ब्रेक नहीं करना चाहिए, जो ब्लू वाली लाइन है आप अपने चार्ट्स के ऊपर भी ड्रॉ कर सकते हैं। इस वाली लाइन को ये ब्रेक नहीं करना चाहिए और इसके ऊपर ही अगर ये चलता रहता है सपोर्ट लेके तो धीरे धीरे जो है साढ़े सताईस अट्ठाईस के लेवल से ये दिखाएगा। तो पहला आपको जो स्टॉप लॉस रखना है इसी लाइन के ऊपर रखना है। और सेकंड, अगर ये इसे ब्रेक करता है कोई भी बैड न्यूज़ की वजह से, मार्केट के सेंटीमेंट या रिजल्ट्स खराब आने की वजह से, तो अगेन जो है जो पहले की ट्रेंड लाइन ये चल रही है जो मैंने आपको दिखाई थी लॉन्ग टर्म की जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर ही आता हुआ नजर आएगा, जो साढ़े बाईस तेईस रुपये के आसपास का इसका लेवल बनकर आता है। तो नीचे के डाउन साइड आप देखेंगे काफ़ी कम है, साढ़े बाईस तेईस रुपये के आसपास का डाउन साइड इसके अंदर बनता है पच्चीस रुपये के लेवल से। बट ऊपर के जो टारगेट्स हैं अगर ये साढ़े सताईस को क्रॉस करता है तो तीस इकतीस रुपये और देन साढ़े बत्तीस रुपये तक भी जाता हुआ नजर आ सकता है। एक अच्छा इसने बेस नीचे का बना लिया है और लो साइड इसके अंदर अब कम नजर आती है। स्ट्रेंथ भी चार्ट के अंदर धीरे धीरे गेन कर रहा है। Thank you, धन्यवाद।